आप सभी लोगों ने एक संस्था के बारे में सुना होगा, Stockholm International Peace Research Institute के बारे में, जिसे आप लोग शॉर्ट में sipri कह देते हैं। ये क्या करती है कि एक रिपोर्ट निकालती है और बताती है कि इस साल सैन्य खर्च इतना रहा है, दुनिया के किस देश का कितना खर्च किया गया है, इन सब पर बात करती है। जैसे मान लीजिए 2020 की अगर हम लोग बात करें कि 2020 में कितना खर्च किया गया है, तो कहा गया है कि दुनिया भर में सैन्य खर्च 2020 में 1981 यानी कि 1981 बिलियन अमेरिकी डॉलर रहा है। ठीक है, और आप जान रहे हैं कि 2020 पूरा कोरोना महामारी से निकल गया है, तो आप समझ सकते हैं कि फिर भी स्थिति आप वही हाल है कि आपके एक तरह से ले लीजिए कि किसी गांव में आपकी दुश्मनी है आपके पड़ोसी से या किसी से, हमारे घर की आर्थिक स्थिति बहुत बुरी है, हमारे यहाँ कोई आपदा आई हुई है, फिर भी हम लोग हथियार खरीदते जा रहे हैं, हम लोग लड़ाइयों को बढ़ाते जा रहे हैं। समझ रहे हैं आप लोग? अगर आप सोचिए कि एक दूसरा देश दूसरे देश पर हमला ना करता तो आप समझ सकते हैं कि इतना पैसा, इतना रुपया बचाया जा सकता था, इतने डॉलर की बचत की जा सकती थी, इतने डॉलर को हम लोग किसी और क्षेत्र में खर्च कर सकते थे, स्वास्थ्य, शिक्षा, इन व्यवस्थाओं पर खर्च कर सकते थे। जैसे भारत को ही ले लीजिए आप लोग, देखिए ये है हमारा प्यारा भारत एशिया में, और ये आपको देखने को मिलेगा श्रीलंका, म्यांमार, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल और China, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ये सभी हमारे पड़ोसी देश हैं। आप सभी सोचिए कि हम लोगों की सबकी एक बहुत अच्छी मित्रता होती, एक देश दूसरे देश को परेशान ना करता। अब पाकिस्तान को ही देख लीजिए आप लोग कि पाकिस्तान हर दिन आप देखते हैं कि आतंकी भेजता रहता है, तो हमें यहाँ फौज की जरूरत ना पड़ती। अब आप सोचिए कि पाकिस्तान ने किसी अच्छे हथियार को खरीदा तो हमें उससे मुकाबला करने के लिए उससे और बेटर हथियार खरीदना पड़ेगा, और आप समझ सकते हैं कि इतना पैसा इसी पर बर्बाद करते रहते हैं। दूसरी तरफ आप China देखिए, आप लोगों ने कुछ समय पहले सुना भी होगा कि हम लोगों ने फ्रांस से आपके रफेल खरीदे हुए थे। अगर आप सोचिए हमें अगर ज़रूरत ही नहीं पड़ती, अगर हमारी इतना मतलब हमारे पड़ोसी या हमें सैन्य एक तरह से आप कह सकते हैं कि इतना दुश्मनी ना होती तो, समझ रहे हैं आप, जो भी आप समझ सकते हैं समझिए, ठीक है। और इस संस्था के बारे में बात करें तो आप देखेंगे इसका ये देखने को मिलेगी आपको स्वीडन में, ये है आपका स्वीडन और ये है स्टॉकहोम, यहीं आपको ये संस्था देखने को मिलेगी। इस तरह की जो भी रिपोर्टें आपकी जारी होती है उनके बारे में पॉइंट याद रख लिया कीजिएगा। क्या होता है कई बार आपका प्रीलिम्स में डायरेक्ट क्वेश्चंस भी बन जाता है, और संस्थाओं से तो हमेशा क्वेश्चंस पूछा जाता रहा है और जाते रहेंगे जब तक।
तो Stockholm International Peace Research Institute द्वारा विकसित नवीनतम आंकड़ों के अनुसार 2020 में कोविड 19 महामारी के दौरान दुनिया भर में सैन्य खर्च 1981 बिलियन अमेरिकी डॉलर तक पहुँच गया है। यानी कि आप कह सकते हैं कि बढ़ोतरी देखी गई है। विश्व सैन्य खर्च में 2.6 प्रतिशत की वृद्धि ऐसे वर्ष में हुई है जब वैश्विक जीडीपी कोविड 19 महामारी के महामारी के कारण आर्थिक प्रभाव के कारण 4.4 प्रतिशत तक सिकुड़ गई है। मैंने आप लोगों को एक कहानी बताई है ना कि वही है कि हमारा पड़ो हमारी पड़ोसियों से दुश्मनी चल रही है, हमारे घर की आर्थिक स्थिति खराब है, हमारे यहाँ कोई बीमारी आई हुई है, फिर भी हम लोग क्या कर रहे हैं कि दुश्मन से लड़ने के लिए हथियार खरीदते जा रहे हैं और उस पर हम लोग खर्च कर रहे हैं। दूसरी तरफ हमारे घर में खाने के लिए नहीं है, फिर भी हम लोग खर्च किए जा रहे हैं। पाकिस्तान को ही देख लीजिए आप लोग कि मतलब घर में कितनी भी भुखमरी है, लेकिन हथियार खरीदने में और इस तरह की हरकतें करने में कोई कसर नहीं छोड़ता है। ठीक है, आप देखेंगे वैश्विक परिदृश्य की तो सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी के हिस्से के रूप में वर्ष 2020 में सैन्य खर्च का वैश्विक औसत 2.4 तक पहुँच गया है, जो कि आप 2019 में देखेंगे कि 2.2 था। आप समझ सकते हैं। 2020 में अगर आप सबसे पाँच सबसे सैन्य व्ययकर्ता के रूप में बात करें तो पहले नंबर पर आप देखते हैं कि संयुक्त राज्य अमेरिका बना हुआ है और आप जानते हैं कि वहाँ की सैनिक क्षमता क्या है पाकिस्तान, समझ रहे हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए की। उसके बाद दूसरे नंबर पर चीन, तीसरे पर भारत, चौथे नंबर पर आपका रूस और पांचवें नंबर पर आपको देखने को मिलेगा यूनाइटेड किंगडम। तो आप लोग तीन टॉप को याद रखा करिएगा, ठीक है। पहले पर आपका यूएसए, दूसरे नंबर पर हमारा पड़ोसी China, तीसरे नंबर पर भारत है, ठीक है। इस दे, इस देश संयुक्त तौर पर कुल बयासठ प्रतिशत वैश्विक सैन्य खर्च के लिए उत्तरदायी थे। अमेरिका की अगर हम बात करें तो सात वर्ष की लगातार कटौती के बाद 2020 में अमेरिकी सैन्य खर्च में वृद्धि का लगातार तीसरा वर्ष रहा है। यहाँ भी यानी कि आप कह सकते हैं कि अमेरिका में भी बढ़ोतरी देखी गई है। यह आप देखेंगे चीन और रूस जैसे रणनीतिक प्रतिद्वंदियों के कथित खतरे को लेकर बढ़ती चिंताओं और अमेरिकी सैन्य क्षमता को मजबूत करने को लेकर ट्रंप प्रशासन के प्रयासों को दर्शाती है। दूसरी तरफ अगर आप चीन के भी देखें तो चीन का खर्च लगातार 26 वर्षों से बढ़ा है और sipri सैन्य व्यय डेटाबेस में किसी भी देश द्वारा निर्बाध वृद्धि की यह सबसे लंबी श्रृंखला है। यानी कि लगातार आप देख सकते हैं कि पिछले 26 वर्षों से बढ़ता जा रहा है इसका सैन्य खर्च, ठीक है। वहीं आप देखेंगे उत्तर उत्तर अटलांटिक संधि संगठन, जिसे आप लोग नाटो कहते हैं, के लगभग सभी सदस्यों ने 2020 में अपने सैन्य व्यय में बढ़ोतरी की है। हर बार लगभग आप देख सकते हैं कि हर देश ने लगभग बढ़ोतरी ही की है। 2020 में सैन्य वृद्धि व्यय में वृद्धि वाले शीर्ष 15 देशों में सऊदी अरब, रूस, इजराइल और अमेरिका टॉप पर बने हुए हैं।
ठीक है, शीर्ष पर थे। और क्षेत्रीय परिदृश्य, अगर हम लोग परिदृश्य की बात करें तो जैसे आप लोग यूरोप को भी ले सकते हैं। 2020 में यूरोप में सैन्य खर्च चार दशमलव जीरो प्रतिशत बढ़ा है। ये यूरोप की बात कर रहा हूँ, देखिए आप लोग यूरोप यहाँ देखेंगे, ये क्षेत्र क्या कहलाता है, यूरोप महाद्वीप, ठीक है। ये आपका एशिया है पूरा महाद्वीप, और ये आपका ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है, ये आपका अफ्रीका महाद्वीप है, और ये आप देखेंगे उत्तरी अमेरिका, और ये आपका दक्षिणी अमेरिका, ठीक है, इन्हीं की बात कर रहा हूँ। और एशिया और ओशिनिया की बात करें हम लोग तो चीन के अलावा आप देखेंगे भारत बहत्तर दशमलव नौ बिलियन अमेरिकी डॉलर, जापान की बात करें तो उनचास दशमलव एक बिलियन अमेरिकी डॉलर, दक्षिण कोरिया की बात करें तो पैंतालीस दशमलव सात बिलियन अमेरिकी डॉलर, ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो सत्ताईस दशमलव पाँच बिलियन अमेरिकी डॉलर, और एशिया और ओशिनिया क्षेत्र में सबसे बड़े सैन्य व्ययकर्ता रहे हैं। तो भारत की स्थिति आप देख सकते हैं कि बहत्तर दशमलव नौ बिलियन अमेरिकी डॉलर हम लोग सैन्य क्षेत्र में खर्च करते हैं, ठीक है। सभी चार देशों ने वर्ष 2019 और 2020 के बीच 2011 से लेकर 2020 के दशक में अपने सैन्य खर्च में वृद्धि की है, यानी कि अपना सैन्य खर्च बढ़ाया है। अगर हम लोग उप सहारा अफ्रीका की बात करें तो 2020 में उप सहारा अफ्रीका में सैन्य खर्च में वृद्धि देखी गई है 3.4 प्रतिशत की, तीन दशमलव चार प्रतिशत, ठीक है। और यह है आप देखेंगे अठारह दशमलव पाँच बिलियन अमेरिकी डॉलर तक पहुंच गया है, ठीक है। और खर्च में सबसे बड़ी वृद्धि साहेल क्षेत्र में स्थित देशों जैसे चाड हो गया, माली हो गया, मॉरिटानिया हो गया, नाइजीरिया के साथ साथ युगांडा द्वारा की गई है। आप समझ सकते हैं युगांडा की स्थिति आप जानते हैं कितनी भयानक गरीबी एक तरह से इस क्षेत्र में आपको देखने को मिलेगा, लेकिन फिर भी आप देख सकते हैं कि अपना सैन्य खर्च बढ़ाते जा रहे हैं, ठीक है। और अगर हम लोग दक्षिणी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका की बात करें तो दक्षिण अमेरिका में सैन्य व्यय में 2.1 प्रतिशत की गिरावट आई है, यानी कि आप कहिए कि दक्षिण अमेरिका में कमी देखी गई है एक तरह से, ठीक है। यह कमी, कमी काफी हद तक इस क्षेत्र में सबसे बड़े सैन्य व्ययकर्ता ब्राजील के खर्च में 3.1 प्रतिशत की गिरावट के कारण देखी गई है। तो ये भी आप लोगों से पूछा जा सकता है, तो इसके बारे में भी आप लोग याद रखिए। अगर हम मध्य पूर्वी देशों की बात करें तो आप देखेंगे 11 मध्य पूर्वी देशों ने संयुक्त सैन्य खर्च में 2020 में 6.5 प्रतिशत तक की कमी की है। और आप देखेंगे पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगठन, जिसे आप लोग ओपेक के नाम से जानते हैं, इस तरह के जो भी संगठन है उनके बारे में एक सामान्य जानकारी याद रखा करिएगा, क्योंकि इनसे भी कई बार आपके क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, ठीक है। तो इसमें आपके नौ सदस्यों, सदस्यों में से आठ ने 2020 में अपने सैन्य खर्च में कटौती की है और अंगोला के सैन्य व्यय में 12 प्रतिशत, सऊदी अरब के सैन्य व्यय में 10 प्रतिशत और कुवैत के सैन्य व्यय में आप देखेंगे पाँच दशमलव नौ प्रतिशत की कमी हुई है।
गैर ओपेक तेल निर्यातक देश में बहरीन ने भी अपने खर्च में 9.8% की कटौती की है, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि कोरोना महामारी से भी काफ़ी इफेक्ट पड़ा है। लेकिन कई देशों में आप देख रहे हैं कि बढ़ोतरी भी हुई है और हमारे यहाँ तो आपने देखा है कि पाकिस्तान और China लगा हुआ है, तो हम तो किसी भी चाह कर भी आप कम नहीं कर सकते हैं एक तरह से। अगर भारत के परिदृश्य की बात करें, और इससे आपके क्वेश्चन जरूर पूछता है, तो भारत वर्ष 2020 में अमेरिकी और अमेरिका और चीन के बाद दुनिया में तीसरा सबसे बड़ा सैन्य व्यय करने वाला देश है। या तो आपसे ऑनलाइन में क्वेश्चंस बन जाए वनडे में भी, वनडे एग्जाम में भी, कि भारत सैन्य खर्च के मामले में किस नंबर पर है sipri report के अनुसार, तो आपको याद रखना होगा तीसरे पर। पहले पर अमेरिका, दूसरे पर आपका China, तीसरे पर भारत। भारत का कुल सैन्य व्यय तकरीबन बहत्तर दशमलव नौ बिलियन अमेरिकी डॉलर था, जो कि वैश्विक सैन्य व्यय का तीन दशमलव सात प्रतिशत था। 2019 के बाद से भारत का सैन्य व्यय दो दशमलव एक प्रतिशत बढ़ा है और इस वृद्धि के कारण काफी हद तक पाकिस्तान के साथ जारी संघर्ष और चीन के साथ सीमा तनाव को माना जा सकता है, क्योंकि हमारे दोनों पड़ोसी किस तरह से लगे हुए हैं, तो इसमें भी इस कारण भी हम लोगों को बढ़ोतरी करनी पड़ी है। एक तरफ आप देखेंगे पूर्वी लद्दाख में चीन के साथ जारी सैन्य टकराव ने निश्चित रूप से मई 2020 में की शुरुआत में भारत को विदेशों से कई आपातकालीन हथियारों की खरीद करने के लिए प्रेरित भी किया है। भारत के वार्षिक सैन्य व्यय में 33 लाख वयोवृद्ध और सेवानिवृत्त रक्षा कर्मियों के लिए एक विशाल पेंशन फंड भी शामिल है। इसमें उदाहरणार्थ वर्ष 2021-22 के रक्षा बजट में कुल चार दशमलव अठहत्तर लाख करोड़ रुपए परिव्यय में से एक दशमलव पंद्रह लाख करोड़ रुपए पेंशन फंड का था। तो ये भी आप लोग, आप लोगों ने बजट पढ़ा होगा, उस समय भी आप लोगों ने देखा होगा। चीन और पाकिस्तान के साथ दो सक्रिय सीमा विवादों के कारण भारत के पास 15 लाख से अधिक कर्मियों वाला एक मजबूत सशक्त बल मौजूद है। यहाँ आप देख भी सकते हैं आराम से। देखिए यहाँ आप लोग, एक तरफ पाकिस्तान लगा हुआ है, दूसरी तरफ आपको China देखने को मिलेगा, ठीक है। और लद्दाख में आपने देखा है कि काफ़ी समय तक झड़प बनी रही है, अब आप देख रहे हैं कि शांति थोड़ी बनाई जा रही है, ठीक है। नतीजतन रक्षा बजट में दिन प्रतिदिन की लागत और वेतन संबंधी राजस्व व्यय सैन्य आधुनिकीकरण के लिए मजबू के लिए पूंजीगत परिव्यय से अधिक हो जाता है और जिसके कारण आप देखेंगे लड़ाकू विमानों से लेकर पनडुब्बियों तक विभिन्न मोर्चों पर सशक्त बलों को परिचालन संबंधी आपूर्ति की कमी का सामना करना पड़ता है। आप देखेंगे कमजोर घरेलू रक्षा औद्योगिक आधार के कारण भारत सऊदी अरब के बाद दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा हथियार आयातक है। यानी कि हथियार खरीदने के मामले में अगर हम बात करें तो दूसरे नंबर पर हम लोग बने हुए हैं। पहले बार आपका सऊदी अरब है जो सबसे ज़्यादा एक तरह से आप कह सकते हैं कि हथियार खरीदता है दुनिया में, दूसरे नंबर पर भारत, जो भारत की रणनीतिक स्थिति को कमजोर करता है। और 2016 से लेकर 2020 के दौरान भारत ने कुल वैश्विक हथियार का आयात का 9.5% अकेले हमने खरीदे हैं। ठीक है, इस संस्था के बारे में भी आप लोग याद रखिए। Stockholm International Peace Research Institute या थिंक टैंक संघर्ष, आयुध, हथियार नियंत्रण और निशस्त्रीकरण में अनुसंधान के लिए समर्पित एक स्वतंत्र अंतर्राष्ट्रीय संस्थान है। इसकी स्थापना की बात करें तो 1966 में स्टॉकहोम स्वीडन में हुई थी और यह नीति निर्माताओं, शोधकर्ताओं, मीडिया और इच्छुक जनता को सार्वजनिक रूप से मौजूद स्रोतों के आधार पर डेटा विश्लेषण और सिफारिशें प्रदान करता है। तो इसके बारे में, इस रिपोर्ट के बारे में सभी पॉइंट इन्हीं को याद रखिए। अगर क्वेश्चंस आएगा तो आराम से आप लोग सॉल्व भी कर लेंगे। ठीक है।